Hlw friends, आज हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ Chemistry का जो चैप्टर सिक्स है हेलो एल्केन्स एंड हेलोएरीन्स। तो आज हम इसमें आपको बताएंगे क्लोरोबेंजीन के बारे में, ठीक है। हेलोएरीन्स का जो आपका क्लोरोबेंजीन पढ़ना है हमें उसके बारे में देखेंगे। क्लोरोबेंजीन बनाने की विधि, प्रयोगशाला विधि, भौतिक गुण, रासायनिक गुण और उपयोग, ठीक है। इसमें सैंडमायर अपक्रिया भी बताएंगे आपको, वुल्च फिटिंग अपक्रिया भी बताएंगे और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन क्लोरोबेंजीन से डीडीटी का निर्माण वो भी देखेंगे, ठीक है। तो यार प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, ठीक है, वीडियो को आखिरी तक देखना क्योंकि टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलो देखते हैं क्लोरोबेंजीन।
ठीक है, तो यार प्लीज़ वीडियो को आखिरी तक देखना। तो देखो सबसे पहले थोड़ा सा क्लोरोबेंजीन के बारे में समझ लो, फिर इसके बनाने की विधि, आप भौतिक गुण, रासायनिक गुण, इसके उपयोग बताएंगे आपको, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्लोरोबेंजीन का फार्मूला जो होता है वो होता है C six H five C L, ठीक है। ये होता है क्लोरोबेंजीन का formula C six H five C L, ठीक है। इसका नाम है क्लोरोबेंजीन। और अगर आप इसका स्ट्रक्चर बनाना चाहो तो इस टाइप से बनता है, देखो ये, ठीक है। रिंग स्ट्रक्चर बनाना चाहो तो रिंग स्ट्रक्चर कैसा बनता है, ये देखो, ये बेंजीन रिंग होती है आपकी, ठीक है, ये बेंजीन रिंग होती है आपकी, यहाँ पे आपको लगा दो क्लोरीन, ठीक है। बेंजीन रिंग इस टाइप से भी बना सकते हो या इस टाइप से भी बना सकते हो, ठीक है। इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको बेंजीन के बारे में बताया था, जिस पे पूरा इंट्रोडक्शन दिया था, ठीक है, कि कैसे बेंजीन रिंग बनती है, उसके भौतिक गुण, रासायनिक गुण, उपयोग, उनके बारे में भी आपको बताया, ठीक है। तो यार चैनल की प्लेलिस्ट पे भी आपके जाके चेक कर सकते हो, इस पे भी वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो क्लोरोबेंजीन का फॉर्मूला होता है C six H five C L और यहाँ पे रिंग बना सकते हो, ऊपर लगा लो क्लोरीन, या इस टाइप से भी रिंग आप बना सकते हो, ठीक है। तो ये है क्लोरोबेंजीन। अब बात करते हैं इसके बनाने की विधियाँ और प्रयोगशाला विधि के बारे में। तो देखो बात करते हैं क्लोरोबेंजीन की, ठीक है। तो क्लोरोबेंजीन का फॉर्मूला तो बता दिया था ना, C six H five C L, और इस टाइप से रिंग बना सकते हो, ऊपर क्लोरीन लगा लो या इस टाइप से रिंग बना के क्लोरीन लगा लो, ठीक है। तो ये बात थी इसके बेसिक की, क्लोरोबेंजीन की। अब बात करते हैं इसके बनाने की विधियाँ। तो बनाने की विधियों में नंबर एक पे है प्रयोगशाला विधि, ठीक है। तो देखो प्रयोगशाला विधि आपकी है, पढ़ो, कह रहा है प्रयोगशाला में chlorobenzene, benzene diazonium chloride और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करके बनाई जाती है, ठीक है। क्या कहा गया आपसे, प्रयोगशाला में अगर आपको क्लोरोबेंजीन बनाना है तो आपको बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड लेना होगा, उसकी क्रिया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से करनी होगी, 60 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर रखना होगा और आप उसे गर्म कर दोगे तो आपका क्या बन जाएगा, क्लोरोबेंजीन बन जाएगा। तो देखो इसकी रिएक्शन देखते हैं, ठीक है। तो देखो रिएक्शन ये है बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड का formula C six H five N two C L या N double bond N C L, इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो C six H five N two C L, ठीक है, इस टाइप से एन टू सी एल, ठीक है, C six H five N two C L या C six H five N double bond N C L, इसका नाम है बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। इसकी क्रिया आपको करनी क्या है, देखो कह रहा था प्रयोगशाला में क्लोरोबेंजीन, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ, ठीक है। देखो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड लिया और इसको क्या करना है आपको, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ और कॉपर क्लोराइड, देखो कॉपर क्लोराइड लेना है और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लेना है, ठीक है। आप यहाँ पे लिख लेना थोड़ा सा बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को, यहाँ थोड़ा सा रह गया लगता है, ठीक है, थ्योरी पे आपको लिखना है प्रयोगशाला में क्लोरोबेंजीन, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को कॉपर क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करके बनाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा क्या लिखोगे, प्रयोगशाला में क्लोरोबेंजीन, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को कॉपर क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, कॉपर क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करके बनाई जाती है। तो देखो C six H five N two C L या C six H five N double one N C L लिया, सी ओ सी एल इसका नाम है कॉपर क्लोराइड, इसका नाम है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। 60 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर है, जब क्रिया होगी तो होगा क्या, यहाँ से ये सी सिक्स एच फाइव ये सी एल आपका निकल जाएगा और नाइट्रोजन आपकी अलग निकल जाएगी, ठीक है। तो बन जाएगा क्या, क्लोरोबेंजीन। तो एकदम आसान रिएक्शन देख सकते हो और इस रिएक्शन का नाम होता है यह अभिक्रिया सैंडमायर अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। ये रिएक्शन यार इंपॉर्टेंट भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। पूछी जाती है कि सैंडमायर अभिक्रिया किसे कहते हैं, तो आप बता सकते हो सैंडमायर अभिक्रिया में क्या होता है, क्लोरोबेंजीन बनाया जाता है और इसमें बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को कॉपर क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है, जिससे chlorobenzene C six H five C L बनता है, ठीक है। तो एग्जाम में भी पूछी जाती है तो इसे जरूर तैयार कर लेना सैंडमायर अभिक्रिया को भी, ठीक है, जो कि क्लोरोबेंजीन बनाने की प्रयोगशाला विधि है। तो इसी टाइप से आपको इसमें अभी बहुत ज़्यादा रिएक्शन दिखेंगे, वुर्ट्ज़ विटिंग अभिक्रिया भी आपको बताएंगे, ठीक है। तो सारी रिएक्शन है इस पर। तो ये है प्रयोगशाला विधि, और भी विधियाँ देखते हैं, सामान्य विधियाँ हैं क्लोरोबेंजीन बनाने की, उन्हें भी चेक करते हैं, ठीक है। तो देखो अगली रिएक्शन बेंजीन के क्लोरीनीकरण द्वारा, ठीक है। आप बेंजीन के क्लोरीनीकरण द्वारा भी क्लोरोबेंजीन को बना सकते हो। तो सबसे पहले हमने लिया सी सिक्स एच सिक्स जिसका नाम है बेंजीन, इसकी क्रिया की क्लोरीन से और यहाँ पे Fe की उपस्थिति है और प्रकाश की अनुपस्थिति है। Fe अर्थात आयरन को आपको यहाँ पे रखना है और प्रकाश को अनुपस्थित कर देना है, जिससे आपका C six H five C L और यहाँ से एक एच और एक सी एल मिलकर एच सी एल बाहर निकल जाएगा। तो बेंजीन ने क्लोरीन से क्रिया की तो क्लोरोबेंजीन और एच सी एल बना, ठीक है। तो ये रिएक्शन है आपकी कि आप चाहो तो यहाँ पे लिख लेना कि बेंजीन की क्रिया क्लोरीन से प्रकाश की अनुपस्थिति में करने पर क्लोरोबेंजीन बनता है। तो ये इसकी सामान्य विधि है आपकी बेंजीन बनाने की, ठीक है, कि बेंजीन की क्रिया क्लोरीन से करने पर भी आप क्लोरोबेंजीन प्राप्त कर सकते हो। और भी रिएक्शन है देखो बेंजीन बनाने की, तो प्रयोगशाला विधि मेन होती है, ये सामान्य विधि है, ठीक है। तो ये देखो तीसरी नंबर, फिनाल की फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ क्रिया कराने पर क्लोरोबेंजीन बनती है। अगर आप फिनाल की क्रिया, ये C six H five O H जो देख रहे हो, इसका नाम है phenol C six H five O H, इसकी क्रिया phosphorus pentachloride P C L five से कर दो तो यहाँ पर से सी सिक्स एच फाइव और यहाँ पर से एक सी एल मिलके क्लोरोबेंजीन बन जाएगा और यहाँ से P O C L three, P O C L three बन जाएगा, यहाँ से एक एच और एक सी एल मिलके एच सी एल निकल जाएगा, ठीक है।
तो आप यहाँ पे लिख लोगे कि फिनॉल की फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ क्रिया करने पर क्लोरोबेंजीन बनता है। फिनॉल, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, क्लोरोबेंजीन और फास्फोरिल क्लोराइड, इसका नाम होता है फास्फोरिल क्लोराइड, ठीक है, लिख लेना फास्फोरिल क्लोराइड, और इसका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है। तो ये तीसरी आपकी है बेंजीन बनाने, क्लोरोबेंजीन बनाने की विधि, ठीक है। अगली रिएक्शन है औद्योगिक विधि आपकी क्लोरोबेंजीन बनाने की। इसमें आपको करना क्या है, C six H six benzene की क्रिया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और ऑक्सीजन से करनी है, C U C L two copper chloride और 260 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसे गर्म करना है, जिससे आपका होगा क्या, C six H five C L आपका बाहर निकलेगा और जल बन जाएगा, ठीक है। तो ये औद्योगिक विधि है आपकी क्लोरोबेंजीन बनाने की, ठीक है। तो देख सकते हो ये एक विधि है जिसमें बेंजीन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और ऑक्सीजन लेकर आप क्लोरोबेंजीन बना सकते हो, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से क्रिया करके बना सकते हो, और बेंजीन की क्रिया क्लोरो क्लोरीन से अगर कर दो तो बना सकते हो। लेकिन मेन विधि कौन सी थी आपकी, ये वाली, ठीक है, ये जो थी बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड से क्लोरोबेंजीन बनाना, ठीक है, और ये रिएक्शन सैंडमायर रिएक्शन कहलाती है। तो ये है इसके आपकी बनाने की विधियाँ। आगे देखो अब, तो आप देखो बेंजीन के भौतिक गुण, ठीक है। आप भौतिक गुण देखते हैं तो देखो क्लोरोबेंजीन रंगहीन मधुर गंध का द्रव है, ठीक है। जो क्लोरोबेंजीन है आपका ये क्या है, रंगहीन मधुर गंध का द्रव है, ठीक है। क्लोरोबेंजीन रंगहीन मधुर गंध का द्रव है और इसके बाद इसका क्वथनांक 132 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। इसका जो क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट होता है 132 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। और यह जल में अविलेय है, परंतु एल्कोहल, ईथर व अन्य कार्बनिक विलायकों में विलेय है, ठीक है। मतलब क्लोरोबेंजीन के भौतिक गुण में यह रंगहीन मधुर गंध का द्रव है, इसका क्वथनांक 132 डिग्री सेंटीग्रेड है, यह जल में अविलेय है परंतु एल्कोहल, ईथर व अन्य कार्बनिक विलायकों में विलेय है, ठीक है। तो भौतिक गुण स्क्रीनशॉट आप लेना चाहो तो ले सकते हो। आप देखते हैं इसके रासायनिक गुण, ठीक है। तो रासायनिक गुण देखो, पहला है क्लोरोबेंजीन का अपचयन, ठीक है। तो देखो क्लोरोबेंजीन को निकेल, एल्युमिनियम मिश्र धातु और क्षार द्वारा अपचयन कराने पर बेंजीन बनती है। देखो हमने बेंजीन का भी आपको अपचयन दिखाया था, ठीक है, तो वो वाला वीडियो भी देख सकते हो, बेंजीन के भौतिक गुण, रासायनिक गुण सब कुछ बताया था, ठीक है। तो प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। केमिस्ट्री आपको क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री दो हज़ार तेईस चौबीस पूरा लिखा होगा, ठीक है, उसी को टच करोगे तो आपकी प्लेलिस्ट खुल जाएगी, ठीक है। तो देखो अपचयन है क्लोरोबेंजीन को निकेल, एल्युमिनियम मिश्र धातु और क्षार द्वारा अपचयन करने पर बेंजीन बनती है, ठीक है। तो सिंपल हमने क्लोरोबेंजीन लिया। अपचयन का देखो मतलब होता है हाइड्रोजन से क्रिया, जहाँ पे अपचयन दिखे उसका मतलब हाइड्रोजन से क्रिया, जहाँ पे ऑक्सीकरण दिखे उसका मतलब ऑक्सीजन से क्रिया, ठीक है। तो देखो अपचयन करना है क्लोरोबेंजीन को निकेल, एल्युमिनियम मिश्र धातु और क्षार द्वारा अपचयन करने पर बेंजीन बनती है। तो सिंपल क्लोरोबेंजीन लिया, अपचयन किससे करोगे, हाइड्रोजन द्वारा, और उपस्थिति देखो कह रहा है निकिल और एल्युमिनियम, तो निकिल और एल्युमिनियम मिश्र धातु और क्षार कह रहा है तो क्षार के लिए हमने NaOH का प्रयोग किया, ठीक है। देखो जो जो कह रहा है, पहले कहा chlorobenzene chlorobenzene, nickel aluminium nickel aluminium, मिश्र धातु है, ठीक है, और फिर क्षार लेना है तो एन ले लिया, और अपचयन का मतलब हाइड्रोजन से क्रिया, जिससे सी सिक्स एच सिक्स और एच सी एल आपका बनेगा, ठीक है। तो बेंजीन और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बन गया। तो ये है पहली रिएक्शन इसकी रासायनिक गुण। अगली है मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन पूछी जाती है, देखो पहली सैंडमायर अपक्रिया बताई चुके नाम वाली रिएक्शन, दूसरी है वुर्ज फिटिंग अपक्रिया, एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है, कि वुर्ज फिटिंग अपक्रिया किसे कहते हैं। तो देखो वुर्ज फिटिंग अपक्रिया के बारे में कह रहा है क्लोरोबेंजीन की निर्जल ईथर में सोडियम की उपस्थिति में, देखो ध्यान समझो, क्लोरोबेंजीन की निर्जल ईथर अर्थात आर ओ आर, इस टाइप से ईथर होता है, ठीक है, ईथर आपका आर ओ आर होता है, ठीक है, आर ओ आर, ये आर ओ आर ये ईथर होता है, ठीक है। तो क्लोरोबेंजीन की निर्जल ईथर में सोडियम की उपस्थिति में मेथिल क्लोराइड के साथ अपक्रिया कराने पर टालुइन बनती है। तो चलो इसकी रिएक्शन देखते हैं, ठीक है। तो देखो रिएक्शन सिंपल, आपको क्लोरोबेंजीन लेना, हमने क्लोरोबेंजीन लिया, फिर क्या कह रहा है यहाँ पे निर्जल ईथर, तो आपको यहाँ पे ईथर की उपस्थिति लिख देना, ठीक है, ईथर भी उपस्थित रहेगा। तो क्लोरोबेंजीन की निर्जल ईथर की उपस्थिति में और सोडियम की भी उपस्थिति देनी, सोडियम की उपस्थिति दे दी, मेथिल क्लोराइड लेना, मेथिल क्लोराइड ले लिया। अब इसके साथ अपक्रिया कराने पर टालुइन बनती है। तो देखो यहाँ से सी सिक्स एच फाइव और यहाँ से ये सी एच थ्री, देखो रिएक्शन समझो, ये सी सिक्स एच फाइव और ये वाला सी एच थ्री मिलकर C six H five C H three, जिसका नाम है टालुइन, टालुइन बना लेगा, और यहाँ से टू एन ए, ये वाला सी एल, ये वाला सी एल मिलकर two N A C L बना लेगा। तो सिंपल आपको लिखना क्या है, क्लोरोबेंजीन की क्रिया शुष्क ईथर की उपस्थिति और सोडियम की उपस्थिति में methyl chloride C S three C L का नाम मेथिल क्लोराइड से करने पर यहाँ से सी सिक्स एच फाइव, यहाँ से सी एच थ्री मिलकर टालुइन बनाते हैं और टू एन ए सी एल आपका बाहर निकल जाता है। तो कौन सी रिएक्शन है, वुर्ज फिटिंग अपक्रिया। तो ये वाली भी इंपॉर्टेंट है, तो तैयार जरूर कर लेना। पहली सैंडमायर मिली थी, फिर वुर्ज फिटिंग। आप देखो बेंजीन रिंग की प्रतिस्थापन अपक्रियाएं हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। पहली है नाइट्रीकरण अर्थात नाइट्रिक अम्ल से क्रिया, ठीक है, एच एन ओ थ्री से क्रिया, ठीक है, पहली प्रतिस्थापन अपक्रिया नाइट्रीकरण। तो देखो सिंपल आपको क्लोरोबेंजीन लेना है और इसको क्रिया करनी सांद्र नाइट्रिक अम्ल से एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में, जिससे रिएक्शन एकदम आसान होनी है। देखो ये एन ओ टू जो है, एक बार आपको एन ओ टू इस तरह से रिंग के साथ लगाना है और एक बार एन ओ टू यहाँ पे लगाना है, तो इसका नाम होगा आर्थो, ये आर्थो पे लगा है इसलिए इसका नाम होगा आर्थोक्लोरोनाइट्रोबेंजीन, इसका नाम होगा पैरा, आर्थो मेटा पैरा तो जानते हो ना, ऐसे आर्थो मेटा पैरा, तो इसका नाम पैरा क्लोरोनाइट्रोबेंजीन, इसका नाम आर्थोक्लोरोनाइट्रोबेंजीन, ठीक है। तो एकदम आसान रिएक्शन हुई। क्या हुआ इस पे देखो, क्लोरोबेंजीन ने सांद्र नाइट्रिक अम्ल और एच टू एस ओ फोर से क्रिया की, जिससे क्या हुआ आर्थोक्लोरोनाइट्रोबेंजीन और पैराक्लोरोनाइट्रोबेंजीन बन गया, ठीक है। तो ये रिएक्शन है नाइट्रीकरण की, कि जिस पे क्या हुआ प्रतिस्थापन अब क्रिया है ये सांद्र नाइट्रिक अम्ल से एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में क्रिया हुई, जिससे सी एल एन ओ टू ये लग गया, आर्थोक्लोरोनाइट्रोबेंजीन पैराक्लोरोनाइट्रोबेंजीन।
अगली रिएक्शन है सल्फोनीकरण, ठीक है, अर्थात H two S O four से क्रिया, ठीक है। तो देखो बेंजीन, ये जो क्लोरोबेंजीन है इसकी क्रिया हमने सल्फ्यूरिक अम्ल अर्थात H two S O four से क्रिया, इसे गर्म किया, जिससे होगा क्या, यहाँ से जो H two S O four है इसमें से एस ओ थ्री और H, S O three H आपको एक बार यहाँ पे लगाना है। देखो यहाँ पे देख सकते हो रिएक्शन, देखो क्लोरोबेंजीन ने H two S O four से क्रिया की, ये थोड़ा गलत हो गया था, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपको क्लोरीन लगा लेना और एस ओ थ्री एच एक बार यहाँ पे एक बार यहाँ पे, जैसे ऊपर हुआ था ना नाइट्रो एक बार यहाँ पे लगा था एक बार यहाँ पे, वैसे ही एस ओ थ्री एच एक बार यहाँ पे एक बार यहाँ पे, तो इसका नाम हो जाएगा आर्थोक्लोरो सल्फोनिक अम्ल, ठीक है, आर्थोक्लोरोबेंजीन, पहले क्लोरोबेंजीन का नाम और एस ओ थ्री एच लगा तो सल्फोनिक अम्ल, तो आर्थोक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, इसका नाम पैराक्लोरोबेंजीन और सल्फोनिक अम्ल, ठीक है। देख सकते हो पैराक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, आर्थोक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल। तो क्लोरीन ने H two S O four से क्रिया की, जिससे आर्थोक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल और पैराक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल बना, ठीक है। तो ये क्रिया है सल्फोनीकरण की। अगली रिएक्शन है हैलोजनीकरण, ठीक है, और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन और है डीडीटी का निर्माण, ठीक है, वो भी बहुत पूछी जाती है, तो उसे भी देखेंगे अभी। तो देखो हैलोजनीकरण, तो सिंपल हैलोजन का मतलब क्या होता है, वही क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो आपको इसमें हैलोजन से क्रिया करनी है, तो क्लोरोबेंजीन लेना है, इसका नाम क्लोरोबेंजीन। क्लोरीन से क्रिया आयरन की उपस्थिति और प्रकाश की अनुपस्थिति में होगी, जिससे ये जो क्लोरीन है एक यहाँ पे भी लग जाएगा और एक बार क्लोरीन आपका पैरा की जगह लग जाएगा। देखो एक बार आर्थो में लगा, एक बार पैरा पे, तो इसका नाम हो गया आर्थो डाई क्लोरोबेंजीन, इसका नाम पैरा डाई क्लोरोबेंजीन। मतलब एक बार क्लोरीन तो ये पहले से ही था, ये वाला एक क्लोरीन यहाँ पे लग गया तो आर्थो डाई क्लोरोबेंजीन, और एक बार यहाँ पे लग जाएगा तो पैरा डाई क्लोरोबेंजीन। डाई इसलिए लगा क्योंकि दो जगह क्लोरीन है, ठीक है। तो हाइलोजनीकरण पे आप अगर इसकी थ्योरी भी लिखना चाहो तो लिख सकते हो कि क्लोरोबेंजीन की क्लोरीन से क्रिया आयरन की उपस्थिति और प्रकाश की अनुपस्थिति में करने पर आर्थोक्लोरो आर्थो डाइक्लोरोबेंजीन और पैरा डाइक्लोरोबेंजीन बनता है, ठीक है। अगली रिएक्शन है क्लोरल के साथ अपक्रिया, ठीक है, क्लोरल के साथ अपक्रिया, इसी पे आपका डीडीटी का निर्माण होगा, ठीक है। तो देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इस पे डाल लेना मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको जरूर तैयार करना, एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। तो देखो क्लोरल, क्लोरल का फॉर्मूला होता है C C L three C H O, और क्लोरोबेंजीन का क्या होता है, ये क्या होता है क्लोरोबेंजीन, यही तो है क्लोरोबेंजीन, ठीक है। तो इस क्लोरोबेंजीन को हमने ऐसे करके रखा है, देखो ये क्लोरोबेंजीन, ये क्लोरोबेंजीन, दो अणु लिए हैं, ठीक है। सिंपल इस पे आपको करना क्या होता है, क्लोरल लेना होता है C C L three C H O और दो क्लोरोबेंजीन के अणु लेने होते हैं, ठीक है। दो क्लोरोबेंजीन के अणु लिए और सांद्र H two S O four से क्रिया की, सांद्र H two S O four से क्रिया की, जिससे होगा क्या, यहाँ से ये ऑक्सीजन, यहाँ से ये हाइड्रोजन, यहाँ से ये हाइड्रोजन मिलके जल का अणु बाहर निकल जाएगा। और होगा क्या है, देखो ये C C L three C H बचा, अब ओ तो निकल गया तो C C L three C H बचा, तो इस बॉन्ड से आपको इस रिंग को भी जोड़ देना है और इस रिंग को भी जोड़ देना है। देखो ये बॉन्ड से ये वाली ऊपर वाली रिंग जोड़ गई, नीचे वाले बॉन्ड से नीचे वाली रिंग जोड़ गई, तो इसका नाम है पूरा डाइक्लोरो डाइफेनिल, देख सकते हो डाइक्लोरो डाइफेनिल ट्राइक्लोरो एथेन, मतलब डाइक्लोरो डाईफेनिल, ठीक है, डाईफेनिल, फेनिल का मतलब बेंजीन रिंग, डाईक्लोरो डाईफेनिल, और यहाँ पे तीन क्लोरोफिल लगे तो ट्राईक्लोरो और दो कार्बन के लिए एथेन। तो डीडीटी इसका नाम होता है, इसका सिंपल नाम है डीडीटी। आपसे रिएक्शन पूछ सकता है कि क्लोरोबेंजीन से डीडीटी बनाओ, तो ये वाली रिएक्शन बहुत पूछी जाती है, इसलिए कह रहे तैयार कर लो। क्लोरल की क्रिया क्लोरोबेंजीन के दो अणुओं से हुई, जिससे ओ एच एच निकल जाएगा, ठीक है, और आपका बनेगा क्या, ये डीडीटी। ये इसका पूरा स्ट्रक्चर है। तो रिएक्शन अगर समझ गए तो आसान लगेगी, ठीक है। तो देखो बस होना कुछ नहीं, ऑक्सीजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन निकल गए और C C L three C H के साथ ये ऊपर वाली रिंग जोड़ दो, नीचे वाली रिंग जोड़ दो, तो हो गया। तो इसका नाम है dichloro diphenyl trichloro ethane D D T, ठीक है। तो ये है भैया, तो देख सकते हो ये है रासायनिक गुण, ठीक है। मेन मेन सारी रिएक्शन बताई जो कि एग्जाम में पूछी जाती है। आप बात करते हैं इसके उपयोग। आप देखो इसके उपयोग, तो देखो क्लोरोबेंजीन का उपयोग होता है कीटनाशक डीडीटी के निर्माण में। जैसा कि अभी आपको दिखाया ना कि आपको डीडीटी का निर्माण किया, क्लोरल की क्रिया क्लोरोबेंजीन से डीडीटी बना। तो पहला उपयोग यही लिख देना कि कीटनाशक डीडीटी, डीडीटी के निर्माण में, दूसरा उपयोग फिनॉल एनिलीन के निर्माण में, ठीक है। तो ये इसके उपयोग हैं क्लोरोबेंजीन के कि डीडीटी के निर्माण में, और आपका फिनॉल और एनिलीन भी आप इससे बना सकते हो, और भौतिक गुण भी आपको अच्छे से बताए, ठीक है। तो भौतिक गुण, रासायनिक गुण, उपयोग सारे देखें। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आपको प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, सारे चैप्टर हमने बहुत अच्छे से पढ़ रखे हैं, ठीक है। तो बेंजीन वाला वीडियो भी आप जाके देख सकते हो।